Hello everyone. So we are solving the back exercise of the chapter Amines and today it's the turn of question number 9. So the question says give the structures of A, B and C in the following reactions. आपको यहाँ पर कुछ reactions given है बेटा, उनमें कुछ प्रोडक्ट्स मिसिंग है, उनको हमने नाम दिया है A, B and C। तो आपको बताना है कि ये A, B, C क्या होंगे। ठीक है, चलो वन बाय वन करके इनको डिस्कस करते हैं। सो फर्स्ट पार्ट इज, ये लिया बेटा आपने C H three C H two I iodoethane, उसकी रिएक्शन करवाई NaCN के साथ, तो आपको बताना है कि ये जो A बना वो क्या होगा। ठीक, चलो यहाँ देखते हैं रिएक्शन क्या लिया है आपने, C H three C H two I, इसकी रिएक्शन करवाएंगे बेटा NaCN के साथ। जब हम NaCN के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो क्या होगा, एक और कार्बन यहाँ पर जुड़ जाएगा। कैसे, क्योंकि वहां पर नाइट्राइल ग्रुप आ जाएगा, तो ये मिल जाएगा आपको C H three C H two and C N. नाम क्या हुआ इसका बेटा, दिस इज प्रोपेन नाइट्राइल। ठीक है, ओके, ये आया आपके पास प्रोडक्ट A। ठीक, अब क्या किया, अब आपने इसकी रिएक्शन करवाई OH माइनस के साथ, मतलब आपने यहां पर करवाया बेटा पार्शियल हाइड्रोलिसिस। जब हम साइनाइड का पार्शियल हाइड्रोलिसिस करवाते हैं तो आपको मिलता है अमाइड। अमाइड का मतलब क्या हुआ, ये था C H three C H two, ये कार्बन यहां पर हो जाएगा double bond oxygen and this is N H two. ये क्या बना बेटा, ये बना प्रोपेनामाइड। तो नाम लिखेंगे इसका, दिस इज प्रोपेनामाइड। और ये क्या बना आपके पास, ये आ गया है B, this is compound B. Clear. अब क्या किया, अब आपने इसकी रिएक्शन करवाई NaOH and Br2 के साथ। कौन सी रिएक्शन होगी ये, यहां पर होगा हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन। कैसे होता है बेटा, आप रिएक्शन करवाते हैं Br2 के साथ in the presence of NaOH, ethanolic sodium hydroxide. तो क्या होगा, ये जो आर ग्रुप है आपके पास C H three C H two, ये माइग्रेट कर जाएगा नाइट्रोजन के पास। तो प्रोडक्ट में क्या मिल जाएगा, प्रोडक्ट लिखेंगे यहाँ पे C H three C H two and N H two, ये मिला आपको प्रोडक्ट C। इसका नाम क्या है, दिस इज इथेनामाइन। दो कार्बन एटम्स है वहां पर, तो ये हो जाएगा बेटा इथेनामाइन। और कंपाउंड कौन सा है, दिस इज कंपाउंड C। ठीक है, फर्स्ट पार्ट समझ आया कैसे किया। ओके, ऐसे ही आपको सारी रिएक्शंस को कंप्लीट करना है। तो चलो अब देखते हैं पार्ट सेकंड। यहाँ पे स्टार्टिंग मटेरियल क्या है बेटा, यहाँ पे आपने स्टार्ट किया C six H five N two C L से। ये क्या है, this is benzene diazonium chloride. चाहो तो यहाँ पे स्ट्रक्चर बना लो। ये है आपके पास बेंजीन रिंग, और इस बेंजीन रिंग में यहाँ पे ये होगा बेटा N triple bond N C L minus and this is plus. ठीक, इसी को हमने लिखा है C six H five N two C L. Clear है। अब क्या किया, इसकी रिएक्शन करवाई हमने सी यू सी एन के साथ।
क्या होगा यहाँ पर भी? यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा C six H five C N. ये जो आपके पास डायजोनियम ग्रुप था, डायजो ग्रुप, इसकी जगह पर क्या आ गया? आपके पास आ गया है सी एन। तो ये आया आपके पास कंपाउंड ए। इसका नाम क्या है बेटा? This is cyanobenzene, cyanobenzene and ये है कंपाउंड ए। अब क्या किया हमने? अब हमने करवाया इसका हाइड्रोलिसिस। कंप्लीट हाइड्रोलिसिस अगर आप करवाएँगे साइनाइड ग्रुप का तो क्या होगा बेटा? आपको मिल जाएगा एसिड। एसिड कौन सा मिलेगा? C six H five and ये सी एन कन्वर्ट हो जाएगा सी ओ ओ एच में। कौन सा एसिड बना ये? This is benzoic acid, ठीक है। और ये कंपाउंड कौन सा है? ये है कंपाउंड बी। अब क्या किया लास्ट में? आपने इसकी रिएक्शन करवाई एन एच थ्री के साथ और उसको कर दिया हीट। इससे क्या होगा बेटा? जैसे ही आप इसमें डालेंगे एन एच थ्री और साथ में कर देंगे हीट तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? अमाइड में। पहले यहाँ से बनेगा सॉल्ट और फिर जब हीट करेंगे तो बन जाएगा अमाइड। अमाइड कौन सा होगा बेटा? C six H five C O N H two, ये बना आपके पास बेंजामाइड, ठीक है। और ये कंपाउंड कौन सा है? This is compound C. तो आपने बता दिया ए क्या होगा, बी क्या होगा एंड सी क्या होगा। क्लियर है? चलो ऐसे ही देखते हैं थर्ड पार्ट। इसमें क्या करना है बेटा? आपने स्टार्टिंग में लिया है C H three C H two B R, this is bromoethane. तो यहाँ पर लिखेंगे, सारी रिएक्शंस एक ही जैसी हैं बेटा। देखो ब्रोमोइथेन लिया, इसकी रिएक्शन करवाई के सी एन के साथ, तो क्या होगा? आपको यहाँ पर मिल जाएगा propane nitrile, C H three C H two and C N. क्या नाम है इसका? This is propane nitrile. First part में भी यही बना था पहला compound, and this is compound A. Okay, अब क्या करना है? अब हमने नेक्स्ट स्टेप में इसका करवाया रिडक्शन, क्योंकि यहाँ पर क्या डाला है? लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। तो जब हम नाइट्राइल का रिडक्शन करवाते हैं तो क्या मिलता है बेटा? प्रिपरेशन ऑफ Amines में पढ़ा है ये, रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल से आपको मिलते हैं Amines. तो क्या मिल जाएगा? C H three, C H two, C H two and N H two. C N की जगह पर क्या आ गया? C H two N H two. क्या नाम है इसका? This is propane one amine, या फिर हम लिखेंगे प्रोपेन अमीन, ठीक है। ये कौन सा कंपाउंड है? This is compound B. अब क्या किया आपने? इसकी रिएक्शन करवाई एच एन ओ टू के साथ और जीरो डिग्री सेल्सियस पे। जीरो डिग्री सेल्सियस का मतलब है बेटा टू सेवेंटी थ्री केल्विन पे रिएक्शन हो रही है। अब जब आप अमीन को रिएक्ट करवाते हैं एच एन ओ टू के साथ, एच एन ओ टू क्या है बेटा? This is nitrous acid. तो क्या मिलेगा आपको? यहाँ से ये सीधा कन्वर्ट हो जाएगा पहले डायजोनियम सॉल्ट में, और क्योंकि प्राइमरी Amines के डायजोनियम सॉल्ट्स जो होते हैं वो अनस्टेबल होते हैं, तो यहाँ से आपको डायरेक्टली मिल जाएगा अल्कोहल। तो C H three, C H two, C H two, O H. क्या नाम होगा इसका? तीन कार्बन एटम्स की चेन है, तो ये बना आपके पास प्रोपेनॉल। क्लियर बेटा? This is compound C. ठीक, बात समझ आ गई? ओके, नेक्स्ट पार्ट देखो।
यहां पर आपको दिया है C six H five N O two. क्या हुआ ये? ये हुआ आपके पास बेंजीन रिंग और इस बेंजीन रिंग पे लगा है NO2। So this is nitrobenzene. Nitrobenzene का जब आपने करवाया रिडक्शन, Fe और HCl की प्रेजेंस में क्या होता है बेटा? रिडक्शन होता है नाइट्रोबेंजीन का, तो हमें क्या मिलते हैं? हमें मिलते हैं Amines. तो यहां आपको मिल जाएगा एनिलिन, ये बेंजीन रिंग और यहां पर आया NH2। ठीक, अब क्या किया आपने? अब आपने इसकी रिएक्शन करवाई NaNO2 के साथ in the presence of HCl। Temperature कितना? 273 केल्विन। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं बेटा डायजोटाइजेशन। तो क्या हो जाएगा? आपको मिल जाएगा बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड। ये है आपके पास बेंजीन रिंग। इस बेंजीन रिंग में यहां आएगा nitrogen, triple bond nitrogen, Cl minus and ये नाइट्रोजन पे पॉजिटिव। ठीक है, अब क्या किया? अब आपने इसका करवाया हाइड्रोलिसिस, वाटर के साथ रिएक्शन करवाई एसिड की प्रेजेंस में और थोड़ा सा कर दिया इसको हीट। क्या होगा बेटा? यहां से ये कन्वर्ट हो जाएगा अब अल्कोहल में, मतलब यहां आपको मिल जाएगा फिनॉल। डायजो ग्रुप कन्वर्ट हो गया OH में, तो यहां पर ये आ गया OH। ठीक, नाम लिखे इनके सबके। ये क्या था बेटा? एनिलिन। एनिलिन का डायजोटाइजेशन करवाया तो आपको मिला benzene diazonium chloride. Benzene diazonium chloride यहां पर क्या होगा? स्टेबल होगा। इसमें जब आप रिएक्शन करवाएंगे वाटर के साथ तो क्या हो जाएगा? आपको सीधा सीधा मिल जाएगा बेटा फिनॉल। कौन सा कंपाउंड क्या हुआ? Aniline is compound A, benzene diazonium chloride is compound B and phenol is compound C. Clear? बात समझ आ गई? ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट पार्ट में क्या गिवन है बेटा? C S three C O O H. ये है आपके पास कौन सा acid? This is ethanoic acid. तो स्टार्ट करेंगे यहीं से। ये लिया आपने इथेनोइक एसिड। इथेनोइक एसिड में डाला है बेटा NH3, NH3 डाला और फिर उसके बाद कर दिया हीट। तो क्या मिलेगा? एसिड की रिएक्शन जब हम करवाते हैं अमोनिया के साथ और साथ में हीट कर देते हैं तो हमें मिलते हैं Amines. तो आपको मिल जाएगा C S three C O N H two. ये मिला अमाइड। इसका नाम क्या होगा बेटा? दो कार्बन एटम्स हैं इसमें, तो दिस इज इथेनामाइड और ये है कंपाउंड ए। ठीक, अब क्या किया नेक्स्ट स्टेप में? इसकी रिएक्शन करवाई है N A O B R के साथ। यहां पे क्या मिलेगा बेटा? आपको मिल जाएगा मिथेनामीन। क्या किया है? अमाइड की रिएक्शन करवाई है N A O B R के साथ, तो क्या मिल जाएगा आपको यहाँ पे? C H three N H two. ठीक, N A O B R का मतलब क्या है बेटा? यहाँ पे हम एक्चुअल में करवा क्या रहे हैं? हम करवा रहे हैं हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन। यहाँ पे ये लिया N A O H and B R two. ठीक है, तो क्या होगा? ये C S three group migrate कर जाएगा नाइट्रोजन के पास, तो आपको मिला C S three N H two. इसका नाम क्या है बेटा? This is methanamine.
This is methanamine and कौन सा कंपाउंड है ये? This is compound B. अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करवाया है? इसकी रिएक्शन करवाई है NaNO2 के साथ, साथ में लिया है HCl, मतलब हम रिएक्शन करवा रहे हैं नाइट्रस एसिड के साथ। प्राइमरी अमीन नाइट्रस एसिड के साथ क्या देते हैं बेटा? यहाँ पर ये दे देगा अल्कोहल CH3OH। नाम क्या होगा इसका? This is methanol and this is compound C. ठीक है, सिंपल सी रिएक्शन है सारी। ओके, अब देखते हैं इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट। क्या दिया आपको यहाँ पर? C6H5NO2। अभी थोड़ी देर पहले किए बेटा ये रिएक्शन। क्या है ये? This is nitrobenzene. Benzene ring के ऊपर लगा है NO2, तो लिखेंगे यहाँ पर C6H5NO2। इसकी रिएक्शन करवाई किसके साथ? आयरन स्क्रैप के साथ in the presence of HCl। तो क्या हुआ बेटा? यहाँ पर हुआ रिडक्शन। नाइट्रोबेंजीन का रिडक्शन करवाएंगे तो आपको क्या मिलता है? आपको मिलता है अमीन। तो ये हो जाएगा C6H5NH2। क्या बना ये? ये बना आपके पास एनिलिन। ठीक है, और ये हो गया कंपाउंड ए। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या किया बेटा? जो ये आपके पास कंपाउंड ए बना, इसकी रिएक्शन करवाई HNO2 के साथ और टेम्परेचर लिया 273 केल्विन। तो क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे आपको मिल जाएगा diazonium salt, benzene diazonium chloride. कैसे बनाएंगे? C6H5N2Cl minus और ये प्लस। ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। इसके बाद हमने क्या किया बेटा? इसकी रिएक्शन करवाई है फिनॉल के साथ C6H5OH। तो जब बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड रिएक्ट करेगा फिनॉल के साथ तो आपको यहां पर मिल जाएगी कपलिंग रिएक्शन। ठीक है, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड था कंपाउंड बी, तो कंपाउंड सी में क्या मिलेगा बेटा? कपलिंग रिएक्शन हो जाएगी, तो आपको मिल जाएगी एजोडाई। देखो बेटा, उसका स्ट्रक्चर बनाएंगे यहां। कैसे होगा? पहले बनाई बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड, ये आपने ली बेंजीन रिंग, यहां पर ये नाइट्रोजन और N2Cl माइनस है ना, तो ये होगा N डबल बॉन्ड N, यहां से जाएगा Cl और फिनॉल में से जाएगा एक हाइड्रोजन, तो यहां पे बना नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन और ये OH, ये बन जाएगा आपके पास। नाम क्या होगा इसका? This is para hydroxy azobenzene. Para position पे है OH ग्रुप और ये एक एजो कंपाउंड है, तो ये हो जाएगा पैरा हाइड्रोक्सी एजो बेंजीन। कौन सा कलर होता है बेटा ये? इसी को हम बोलते हैं ऑरेंज डाई। और ये कंपाउंड कौन सा बनाया है? According to reaction this is compound C. ठीक है, ये समझ आया आपको कैसे किया हमने? देखो यहाँ पर छोटा सा करके देख लेंगे बेटा। ये थी आपके पास बेंजीन रिंग और ये था nitrogen, triple bond nitrogen, Cl minus और ये नाइट्रोजन प्लस। और यहाँ दूसरी तरफ क्या था? दूसरी तरफ आपने लिया फिनॉल, ये बेंजीन रिंग और ये OH। अब ये जो बेंजीन रिंग है इसमें सब जगह एक एक हाइड्रोजन प्रेजेंट है बेटा, तो एक हाइड्रोजन हमने यहाँ लिख लिया। अब क्या करना है आपको, यहां से सिर्फ ये HCl को बाहर ले जाना है।
तो अब क्या होगा, आपको फाइनल प्रोडक्ट मिल जाएगा। ये है यहाँ पर बेंजीन रिंग, इस बेंजीन रिंग में दिस इज नाइट्रोजन, ये डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, Cl तो चला गया बाहर और एक हाइड्रोजन बाहर गया है, तो यहाँ पर बॉन्ड बनेगा बेंजीन रिंग के साथ एंड दिस इज OH। ठीक, ये मिल गया आपको para hydroxy azobenzene which is compound C। Clear है बेटा? तो ये वाला Question हमने कंप्लीट कर लिया है। मिलेंगे नेक्स्ट Question में, तब तक के लिए बाय बाय।